So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Alok Industries limited के बारे में। So guys, Alok Industries limited की अगर बात करूं तो यहाँ पर अगर आपने इस शेयर को ख़रीदा है तो कुछ इम्पोर्टेंट बातों का ध्यान रखना, कुछ ज़रूरी बातें हैं तो बिल्कुल आपको उन बातों का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना है इस स्टॉक में। और बिल्कुल गाइस, ख़रीदा है तो वीडियो को एंड तक देखना, कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, टारगेट्स क्या हो सकते हैं वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस, Alok Industries limited को लेकर काफ़ी कुछ बातें होने वाली है इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Alok Industries के ऊपर। So guys, Alok Industries limited की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा था और किस लेवल पे क्लोजिंग दी है, तो बाईस रुपये दस पैसे के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। चालीस पैसे तक की गिरावट आज हमें इस शेयर में देखने को मिली है। 1.78% के हिसाब से स्टॉक गिरा है। बट गाइस, यहाँ पर स्टॉक में इसके लेवल्स को देखते हुए ऐसा लगता है कि स्टॉक में और गिरावट आ सकती है। तो लेवल्स की बात करेंगे गाइस आगे, और इसके मार्केट कैप को हम पहले देख लेते हैं। 10.95 थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। साथ ही बात करें इसके 52 वीक्स के हाई की, तो यहाँ पर पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, बीस रुपये पंद्रह पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। चलते हैं इसके लेवल्स के ऊपर। सो गाइस, बात करें अगर इस Alok Industries के लेवल की, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन्स मोमेंटम हमें इस शेयर में देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर स्टॉक में सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है। तो कई बार स्टॉक सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल से यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर चल रहा है। और यहाँ से स्टॉक में अगर देखा जाए तो रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की ओर आता हुआ नज़र आ सकता है। तो सोलह रुपये के आसपास भी स्टॉक आ सकता है। बट यहाँ पर अगर ये पच्चीस रुपये से ऊपर के लेवल को ब्रेक अगर करता है यहाँ पर, तो बिल्कुल यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम यहाँ पर शिफ्ट होगा ऊपर की ओर और तगड़े रिटर्न्स Alok Industries limited दे सकता है। साथ ही बात करें बड़े टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से स्टॉक नीचे की ओर गिरता हुआ नजर आया, फिर साइडवेज चला, फिर ऊपर गया, फिर साइडवेज हो गया, फिर ऊपर गया, फिर साइडवेज। तो यहाँ पर कई बार ब्रेकआउट देने के बाद इसने हाई तो लगाया है, बट उतनी ही बार नीचे भी आया है। तो यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो बिल्कुल ही ऊपर जाएगा और तिरपन रुपये के आसपास यहाँ पर एक लॉन्ग टर्म के बेसिस पे Target है और छत्तीस रुपये के आसपास शॉर्ट टर्म बेसिस पे। बात करें यहाँ पर अगर गाइस देख लें।
इसके प्राइस परफॉर्मेंस को, तो प्राइस परफॉर्मेंस यहाँ पर ALOK INDUSTRIES का डाउन जाता हुआ नज़र आ रहा है और थ्री इयर्स का देखा जाए तो प्लस में है, बट यहाँ से फिर से ऊपर की ओर जाने की कोशिश हो सकती है। तेरह लाख का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिला है, कल भी सोलह लाख का ट्रेड वैल्यू था और सोलह लाख का कॉम्बिनेंट delivery. So guys, Alok Industries Limited यहाँ पर इन लेवल्स को तो हमने देख लिया है, तो देखना होगा आगे क्या होता है। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.